आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Name two type of plant tissue. यहाँ पे बोला गया है कि दो टाइप के प्लांट टिश्यूज के नाम लिखने के लिए। तो प्लांट टिश्यूज टू टाइप के होते हैं, जिसमें एक होता है यहाँ पे मेरिस्टेमेटिक tissue. और मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज का अगर लिखें तो ये ऐसे टिश्यूज पाए जाते हैं जो कि डिवाइड कर पाते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्प करते हैं इन द सेल डिवीजन और बहुत रैपिड सेल डिवीजन होता है जहाँ से न्यू सेल्स बन के सामने आते हैं। नेक्स्ट अगर चीज़ देखें तो नेक्स्ट होता है कि इनके जो स्टेम ग्रोथ्स होते हैं या फिर टिप ऑफ रूट ग्रोथ होता है, इन सब ग्रोथ्स में ये मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज जो हैं वो पाए जाते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें तो नेक्स्ट जो टाइप के टिश्यूज प्लांट में पाए जाते हैं उसको हम लोग परमानेंट tissue के नाम से जानते हैं। और अगर मेरिस्टेमेटिक का एग्जाम्पल लिखें तो ये होता है एपिकल सेल्स या फिर एपिकल जो टिप सेल्स होते हैं उस वहाँ पे कंटिन्यूअस डिवीजन पाए जाते हैं मेरिस्टेमेटिक सेल का। परमानेंट tissue का बात करें तो परमानेंट टिश्यूज जो होते हैं ये बहुत हार्ड होते हैं और मेनली ये डेड होते हैं और ये डिवाइड नहीं कर पाते हैं क्योंकि ये एकदम से मैच्योर हो जाते हैं। और साथ ही साथ अगर कहें तो ये इनका मेन काम होता है यहाँ पे स्ट्रेंथ देना पूरे प्लांट बॉडी को और एकदम से स्ट्रेट खड़े रहना, इसलिए इनका मेन काम हो जाता है यहाँ पे प्रोटेक्शन का। इसके एग्जाम्पल में हम लिख सकते हैं जो बार्क पाया जाता है। तो यही हो जाता है करेक्ट फॉर्म ऑफ आंसर और टू टाइप ऑफ टिश्यूज जो कि प्लांट में पाए जाते हैं।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।